हम लोग को जो मेंट चैप्टर था कंप्लीट हो चुका है पर उसक्राइब कंप्लीट हो गया है फर्मोडानिमिक्स और एक लिए उसा हुझा हुए नहीं था लेकिन हाँ केमिकल बॉंडिंग हो गया था जी ओ सी हो गया था ओके सो तुम लोग बताओ कौन सा चैप्टर इसमें हाड लगता है थर्मोडानमिक सम्लोग सबसे लास्ट में करेंगी इन वाले चैप्टर में एकल्यूब्रियम में कौन सा या सलूशन हम लोग पढ़ें एकल्यूब्रियम में दोनों चीज़ें आएंगी केमिकल इकल्यूब्रियम और आइनिक इकल्यूब्रियम करा दो ओके यह वाला चाप्टर पढ़ा भी नहीं है और तीन कोश्चन आते इस से तो यह स्टार्ट कर देते हैं ठीक है ना ओके आए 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 दो केमिकल इकल्यूब्रियम में दो सथ दो दो तरीके की चीज़ें आएंगी केमिकल एंड आयोनिक केमिकल इकल्यूब्रियम में क्या क्या चीज़ें हैं और वह हम लोग भी देखेंगे कि कि प्रिवाइट आए टो टोड़े आए केमिकल इकल्यूब्रियम लोगों ने पहली बार या बहुत दिनों बाद रिवाइस कर रहे हैं केमिकल इकल्यूब्रियम तो वह थोड़ा सा अच्छे से ध्यान देंगे कि देखो क्याएक इकल्यूब्रियम को हम फिर से पांट में डिवाइट कर लेते हैं कि क्या-क्या, चीजह इस में पढ़नीज है घीचैंक है , आफ, पांट वा इकीत। कर लेते है फिर इसके बाद में तो क्या पहले हम, लोग क्या होता है और उसके बारे में पढ़ेंगे इसके टाइप्स पढ़ेंगे लिए कॉन कॉन से टाइप सवते हैं एकलिब्रियंगे पर फिर इसके बात हम लोग रेट के बारे में पढ़ेंगी डाइट और फॉर्वर्ड एंद बाक्वर्ड बाक्वर्ड जब रेट ऑफॉर्वर्ड और रीट बाक्वर्ड जो एक्वल होंगे तभी के एकिलिब्रियम की कंडिशन सेडिस्वाई होगी यह चीज़ हम लोग को पढ़ना है अच्छा फिर इसके बाद यहां पर हम लोग को के सी के पी और के अक्स और फिर उसके बाद हम लोग रिलेशन बढ़ने रिलेस्टीन बिट्वीन के पी एंड केसी ओके फॉर्दर हम मोग के पिंड केसी के एक्स हम लूप पर रहे फिर उसके बाद रिलेशन पर रहे सिरैस के बाद फैक्टर से अफक्तिन पढ़ेंगे ठीक है वन सौर्ट में फैक्टर अफटिंग और फिर हम लोग दी ओडी पढ़ेंगे डिग्री आफ डिसोसीएशन अलफा के बारे ओके और फिर सबसे लास्ट में हम लोग को पढ़ना है लीच आटलिया टुइंस पढ़ेंगे लीच आटलियर इसके बारे में हम लोग को पड़े तो यह में में पॉइंट्स हैं इन पॉइंट्स के बारे में हम लोग को डिसकस करना है कि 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 इसको बोलते हैं मालो कोई भी चीज अगर आ जैसे तराजू देखा है न तो पहले तो एक कंडिशन एकलिब्रियंट्स कि एक रियक्शन होती है रिवर्सिबल रियक्शन और दूसरी होती है कि इर्रिवर्सिबल रिवर्सिबल रियक्शन एक्षिन एक रिवर्सिबल अब रिवर्सिबल में फ़रक्ष्ण सथे दो थmodern रियाक्टेंड प्रोडैंट में कनवर्ट हो रहा है और प्रोडाक्ट रियाक्टेंड में च्यों मतलब में में जो रिवर्षिबल रियक्षन होती है वह क्लोजड । कंटेनर में होती है किसमें होती है क्लोज कंटेनर में और यह वाली रियक्शन जो होती है वह ओपिन कंटेनर में होती है और जो रिवर्सिबल रियक्शन होती है न इसमें हम लोग कि इक्लिवर्यम की बात कर सकते हैं इसमें हम लोग इक्लिवर्यम की बात कर सकते हैं इसमें हम लोग इक्लिवर्यम की बात नहीं करें ट्रिवर्सुबर रियाक्शन आप देखो गुए टो मेन रिवर्सुबर ऑ रिवर्स कि बात होगई अब जो Number है और दूसरा होता है केमिक जरुबियुूद ही आगर हम बात करते हैं फिर्जीकर एकलिवियुम की अगर बात करते ही तो क्या होगा तुछ ऑन जैसे में यहां पे एक हम ऊर की बात करते हैं के एक जामपल आ जाते है तुम लोग उसके कशा जाता है कि कहों सा अर सब्सक्राइब कर एक डाइनमिक एक टिक है स्टाटिक एकिलूब्रियम एंड डाइनमिक एकिलूब्रियम के अगर बात करते हैं तो स्टाटिक होता क्या है मैं जैसे बूकर यह टेबल पर रखी हुए यह वाले जो जो फेना माल लिया यह भूट जो हाव टेबल पर अब टेबल पर रखी हुए है तो वह प्लीख सटाटीक है source, ish बुक ऑन्डी टेबल इना कॉन सा चैप्टर करा रहा हो गेमिकल एक्लूब्रियम एक्लूब्रियम चल्दा है मतब केमिकल और आउनिक दोनों का मिक्स है अब डानेमिक इक्लूब्रियम में दो तरीके क्या में मतब चीजे indoor चैन्ज होती रहती है डानेमिक अक्लूब्रियम में ہी से यह कर सट चैन्ज होती है लेकिन जैसे हैं सॉसलिड है और इच्क ह के बीच मैं इक्लूब्रियम है तो उस को बोलेंगे क्या स्काली कलूब क्या बोलेंगे फिजिकल अच्छा अब केमिकल इकलिबियम की बात है इसमें केमिकल ही चेंज होगी जैसे एच्टू आई टू गेव्स टू टाइम सॉफ हो गया अब इसमें जो एकलिबियम है यहां पर केमिकल चेंज है ना यहां पर केमिकल चेंज नहीं है यहां पर वाटर है और यहां पर भी वाटर केमिकल में कोई भी चेंज नहीं तो वहां अगर होगा तो उसे लेंगे का को में कर लिए और अगर आगर केमिकल चेंज हैं और केमिकल चेंज हैं उनके बीच में है तो उसको क्या बोलेंगी के इसे से क्लियर बात इतनी साइब्रेसिब्र रिएक्षिन जैसे अगर हमने सोडियम है सोडियम को हमने और उसको सब्लीमाइद कर दिया कर दिया ऑने को हम ग्यास सब्लिमेशन प्रोसेश है की नहीं है अब सॉलिट से गैस्स में कनवोर्ट कर दिया लेकिन केमिकल में चेंज इस नहीं तो यह वाला क्या हो गया इसको क्या बोलेंगे फिजिकल उकी डन रिवर्सिबल रियक्शन क्लोज कंटेनर में होती है जैसे ऐसा यह कंटेनर क्लोज है तो अगर यहां पर कोई लिकूइड है उसको हम माल लो इवापरेट कर रहें कर रही उख़र और अगर कंटीन केट्विक में निकल जाती तो वापस हा पाती है आपाती वापस नहीं आपाती तो मतलब हम इकली बिरम नहीं मिंटेन कर सकते हैं तो यहां पर ऐसा है कि अगर क्लोज कंटेनर है तो वेपर में कंवर्ट हुआ और वेपर फिर किसमें कंवर्ट हो गया लिए इवापरेशन कंडेंसेशन प्रॉसेस की बाद है तो इसमें कुछ भी उड़ गिया है ना शरुब कि यह चोटी सी बात अब हम बात करते हैं कंडीशन की कंडीशन ऑफ इक्किलिब्रियम इस डामिक में अब मेरी हमिबना किको क्थ वारे के मिकल के वार ten और सब्टे सोफ और एक एक्लिब्रियम अगर एक्लिब्रियम के कंडीशन हम लोग देखे हैं तो क्या हो सकती है ये कंडीशन इस्टी पड़े तुछ हम लोग यहां पर जब भी पढ़ेंगे ना तो तो कंडिशन ऑफ विश्य को अगर कोई भी डियक्षिन ऐसी है यह से जा रहा है अब और सी जा रहा है तो र ड्रीट ओफ रवर्ड और बीस यह जा रहा है तो रेट ओफ बाइक बदें A से B जा रहा है तो rate of forward, rate of forward मतलड, A से B जाना forward reaction होना और B से A covered rate का क्या मतलब होता है rate का मतलब speed, speed of forward, and speed of backward reaction तो अगर reversible reaction है उसमें rate of forward और रेट और बाक्वर्ड अगर कभी भी इक्वल होते हैं तो उस टाइम रियक्शन जो है वो एक्लिब्रियम में होती होगी यह कंडिशन है अच्छा रेट कैसे निकालेंगे अच्छल में केमिकल कानेटिक में रेट इस डारेक्ली प्रपोर्शनल दूदा कॉंसेंट्रेशन और रियक्टेंट होता है इतनी माग तो पता रेट इस डारेक्ली प्रपोर्शनल दूदा कॉंसेंट्रेशन आफ यह इस जल्दी से रियक्शन करेगा रियक्शन उतनी थेजी भागेगी थे नहीं तो अगर हम रेट आप फॉर्वर्ड रियक्शन करेंगे तो का इंच्छा बैक्वर्ड के लिए के बी रियक्टन क्या है तो के ऊफॉर्व फॉर्ट कॉंसेंट्रेशन ऑफ इंदूनों इक्वेशन को हमने बच्चा एड कर दिया इसको इक्वेड कर दिया क्योंकि कंडीशन एना एकलिब्रियम की अगर कंडिशन हमने क्या किया बेट ऑफ फॉर्वर्ड और रेट और बाकवर्ड एक्वेट कर दिया तो इन वाली एक्वेशन को रखते हैं सो के अफेस ए अब के भी भी सो हम ऐसा लिख सकते हैं क्या के आफ अपॉन के बी कि अपॉन के भी क्या हो गया है के एक लिए तो यह कॉंसेंट्रेशन ऑफ बी अपॉन कॉंसेंट्रेशन ऑफ एसा हो तो हम लोग उन्हें वैसे भी पड़ा हुआ है कि अगर किसी भी रियक्शन का सब्सक्राइब कॉंसेंट्रेशन निकालते हैं तो कॉंसेंट्रेशन ऑफ प्रोडाइक्ट्रेशन जो होता है कैसी के पी और कि यह तीन तरीके का होता है एकुलिव्यूम कॉंस्ट्रेशन इंटर्म्स ऑफ चांसेंट्रेशन अगर एकुलिवडियूम कॉंसेंट्रेशन बताया गया कि ठीक है तो हम लोग ऐसा लीक सकते के सी के टरम्स में चॉप्यपस रिप्रेजेशन भी कॉश्चन देंगे तो फिर येपी दे सकते हैं और की यही रियएक्शन लोग एक रियाक्शन भी लिख लेते हैं ममत students अब यह वाली है उसके सींपवर सी सी की वालु लिख सकते लिख सकते हो इस क्या है एक प्रोडेक्ट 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 थी की पावर डी अपन एक पावर ए और बी की पावर बी यह लिख रहे हैं इस क्याव रखिक वो कांसेंट्रेशन तो घर हम केपी की बात करें तो पार्सल प्रेश्र आप वी की पावर डी उपन पार्सल प्रेश्र ओफ ए कि पावर एस प्रेश्र आप्ड चिके और अगर हम ने मोल फ्राक्शन की टमस में लेका है कि मोल फ्राक्शन के टर्म्स में लेका तो हम लोग एक्स ऑफ सी की पावर सी एक्स ऑफ डी की पावर डी अपॉन एक्स ऑफ एक्स ऑफ बीकी पावर यह ना निकाल सकते हैं यहां पर भी के एक्स आएगा कहां पर यस यह के एक्स है कि यह के पी के सी और के एक्स क्या है एक्किलिब्रियम देखो मुखकृ की इकिलिब्रियम इंट कंसेंट Сवय एक्सेंट अधुध हरता है उप टी तरीका से लेक encaps constant in terms of concentration equilibrium constant in terms of pressure or equilibrium constant in terms of mole fraction so inka formula ये ओके जल्दी देखिए और रिलेशन भी देखा होगा कि के पीजिक वर्टे की पावर डेलेटा एंजी और एक रिलेशन है यह बहुत इंपॉर्डेन रिलेशन नों को याद कर दो के सी आरटी पावर डेलटा एंजी अब डेलटा एंजी क्या है उसके बारे में हम आगे डिस्कुस करेंगा तो अपने को रिलेस्टन मिल गया है केपी इस एक कॉस्ट डू केसी आरटी की पावर डेलटा लिए फिलिए इक्लीब्रेन्ट से इन तर्स आपको पाटैजू और ईकलेबूम मॉगांसे इन दम्स आपको पाइलटा अब श्यू वाहिए यह सब पता ही है डेल्टा एंजी जो होता है ना डेल्टा एंजी नमबर ओफ मोल्स और प्रोडेक्ट माइनस नमबर ओफ मोल्स ओफ रियाक्ट जैसे जैसे हम एक कोश्चन दे यह ऑफ एंट्ब ट्री एस यह गशम लृफ जीशेच के बीच में कि पी और बीच में रिलेशन वताओ असानी से बताया सकता है कैसे बताएंगे यह रिलेशन हमें पताएंगे अब हमें डेल्टा एंजी की वालू निकाल माइनस तू यहां बेर मौल्स प्रोडक्ट के कितने हैं तू है रियक्टेंड मतलब माइनस फू फू अफ प्रोडक्ट जो है वो फ्रोडक्ट जो है वह मोल्स फ्रियक्टेंड फूर ऐसे आघ की पावर मायनंस Вы-क पाउन और भी अपंस्क इससे कभी कभी रिलेशन सिंस्पल सिंपल पॉश्चन पूछब जाते को अभी धू पूझे पडिक पर तो इसम Ajani बस सरी आंसर आगया बस यही आंसर आगया अब तुम्हें अग कैलकुलेशन करने के लिए तनी यादा आप गालू नहीं देंगी कि अगर मालो केसी की वैलू भी दे दी जाए तो यहां पर फुटब कर लो आर की वैलू पता है 0.0821 टेंपरेचर दिया होगा वैलू पर सिंपल वे पे आजाते हैं अभी उसमें पढ़ेंगे ना यह पीवाई क्यू करेंगे ना उसमें बहुत सब्सक्राइब क्लियर कि येस सब्सक्राइब येस सब्सक्राइब एकाद और रियेक्शन देते हैं अन्म्नेवला एज दू प्लस ऐथू घग्श्ट्व मानेवला एज तो फैकिंट डान्म सब्सक्राइब सती पलाइब سब्सक्राइब शव्म सफ्क्राइब की ठीम क्यची कि बैज स्तीक की टारी स्थिंट्ट सिंपलीज़िट्ट पहले डिल्टा एंजी की वालो निकाल दो तू माइनस सुट जीरो आ गया सो केपी इस एकवेज चुट केसी आइटी की पावर डिल्टा एंजी जीरो किसी की पावर जीरो जो होता वो वन होता है सो केपी इसकुर्ष केसी तूर न चलो अगर हम बात करें PCL 5 हम एक रिलेशन बना रहे हैं देखना पी-सी-एल-फाइव है गेव्स पी-सी-एल-3 और सीयर्ट बुलेश में रिलेशन के-पी और के-सी में रिलेशन एक कोस्तु के आर्टी की पावर ने में इन तीन अलग अलग केसे लिए केसे में ने हैं इस वाली की सेज में डेल्टा एंजी की वालू ने गेटिव है इस देटा एंजी के वालू जीरो है और डेल्टा एंजी के वालू पॉजिटिव थिक है अब देखू अगर हमने बोला कि डेल्टा एंजी के वालू निगेटिव आती है तो केपी और केसी में क्या रिलेशन है डेल्टा एंजी के वालू अगर पॉजिटिव आती है तो केपी और केसी में कौन बढ़ा है डेल्टा एंजी के वालू अगर जीरो आती है तो केपी और केसी में कौन बढ़ा है ऐसा है शरू करो फटाफ़ा अगर डेल्टा एंजी बढ़ाए जीरो से तो केपी छोटा होगा केसी से और अगर यह नेगेटिव डेल्टा एंजी तो केपी बढ़ाओगा केसी से ऐसा ठीक है क्योंकि यहां पें देखो अगर निगेटिव है तो है देखो ध्यान से कीस की किसके वराबर आ रहा है कैसी की तub ऑपकेसी की वयलू जदा है केती की समझ ना अरे भाई अगर हमने एक का इस तो यह वाली जादा है कि नहीं तो यह किसके बराबर केसी इस मोड़ें के की इन केस ऑफ डेल्टा एंजी इस निगेट जो अगर एंजी निगेटिव है तो केसी इस अमोर दें एपी अच्छा डेल्टा एंजी पॉजटिव है तो यहां पर केपी इस इकवास्टू केसी आरटी केपी इस इकवास्टू के सी और आटी इसमें बडिप्लाइव हुआ है और यह किसके बराबर केपी तो केपी दें और यह तो एक पाल पर एक डारेक्ट वालुची आपना बोलो बिटा कि अलिए तो अब हम बात करेंगे कि फैक्टर है ना एकिलिब्रियम कॉंस्टेंट को अगर रियक्शन को कुछ भी चीज चेंजिस कर दिये जाए तो एकिलिब्रियम कॉंस्टेंट में क्या फरक पड़ेगा सबसे पहला अगर कभी बी किसी भी रियक्शन में किसी भी चीज़ को मल्टिपिकेशन जैसे माल लो एग जैसे एकिलिब्रियम कॉंस्टेंट के वन है अगर इस रियक्शन में हमने तू से मल्टिप्लाई किया है तो इसका एकिलिब्रियम कॉंस्टेंट क्या होगा ऐसा है है तो अगर के वन है तो के वन क्या होगा अगर इसका माल लिया के टू है तो कॉंसेंटेशन आप बी का स्क्वार और एक मतलब के वन का स्क्वार होग या कि नहीं होगा मतलब हम ऐसा बोल सकते हैं कि अगर कभी भी किसी भी चीज़ से मल्टिप्लाई करते हैं कि अगर किसी भी चीज़ से मल्टिप्लाई करते हैं तो वह जो जिस का मल्टिप्लिकेशन करते हैं वह उसकी पावर में चला जाता है लिए जैसे हमने बोला एक रियक्शन हमने बोला एन्टू प्लास थ्रिएच्टू गेवस टू टाइमस ओफ इसका एकिलिब्रिम कॉंस्टेंट के वन इस एकवर्पीस टू है अब इस रियेक्शन में हमने तू से मल्तिप्लाइक कर दिया ठीक है इसका इकिलिब्रियम कॉंस्टेंट क्या हूगा ऐसा कोश्चन पूछ पूर फोर हो जाएगा सिंपल सा एना सो टू का स्कुवाइर तो यह तो मुल्टिपिकेशन की बात हुई अगर हम किसी भी चीज का कि डिवीजन करते हैं डिवीजन मतलब जैसे एक कोई रियक्षन है एच्टू प्लस आई टू गेवस टू टाइमस ओफ हमने इस रियक्षन में क्या किया कि हाफ या वन टू से डिवाइड कर दिया इस पूरी डियक्षन टू से डिवाइड करते हैं अब क्या होगा इसका एक्किलिवरियम कॉंसेंट एवन था इसका केटू और केवन के टॉंस में क्या होगा ऐसा बोले हैं कि अगर किसी और चीज का डिवीजन करते ही तो वन बाइट तुदाए कर रहे तो कर रहें एक बात है तुद तूसे डिवाइट कहो चाहिए बात एकी बोलो तूसे डिवीजन कहोु चाहिए मन माय टूसे मल्टीप्लाइट कि तो अगर रूट होजएगा एस केवर हो जाइगा के वन की पावड वन वाइट जस चीज uh apologize करते हैं वह वान अपॉन की पावर में चला है जैसे हमने तो से डिवाइट किया है यह तो वन अपॉन तू थी से डिवाइट किया है ऐसा हो मतलब फ्रेक्शन वाली डिजट भी मल्टिप्लिकेशन में पावर में आ जाएगा एक क्वेश्चन बता देते हैं तो मैं फिर समझ में आ जाएगा जैसे हमने बोला एंटू है थ्री एच्टू गेव्स टू टाइमस ऑफ इसका एकिलिब्यूम कॉंस्टेंट टू दिया गया है इसका एकिलिब्यूम कॉंस्टेंट दिया है अब अगर हमने और ऐसा किया इस ने पूछा जा रहा है आप कि इसका एक लिब्यूम कांस्टेंट बताओ इस वारे रियाक्शन का इसके रिस्पैक्ट इसके रिस्पेक्ट में इस वाली र्एक्शन का एक्किलूब rein fans आराम से बताये क्या हो जाएगा के टू एज उक्वार्स टू की पावर इस वाले रियक्शन को देखो और फिर इसको तब क्या हो गया है मतलब क्या हो गए अंडरी रूड ऑफ के तू जो गया वह अंडर अंडर रूट अफ टू को के साथ किया है मैं कुछ समझ नहीं आया है हमने जब डिवीजन किया ना तो वन अपॉन की जिस चीज का डिवीजन क्या यहां पर इस वाली रियक्शन को देखो 208 अब इस वाली रियक्शन को बैट त। लिया हूआ इसका निगालना होता है तो इस वाले दिएक्षण में जितने से लिए करते हैsecond जै इंतर यहां पर हैегONG तरहां पर से डिवाइट कर रहे हैं जैंगा become वन वाइड कर रहे हैं, देखना जैसे अगर हम A है B है, C है इसका एकलिबरम कॉंस्टिंट के वन है वन वाइड त्री वन वाइड कर रहे हैं, एसा ना यही तो डिवीजन होगा वन वाइड थ्री कि एक्लिब्रियुम कॉंस्टेंट का इसको और सिंपल कर लो या कुछ ना करो इसका एक्लिब्रियुम कॉंस्टेंट क्या गया के वन की पावर वन अपाउन वन बाइट इस चीज़ का डिविजन कर रहे वह तीसरा फाक्ट अगर रियक्शन को रिवर्स कर रहे हैं तरदी लगदी लग रहा है ठीक है अगर रियक्शन को रिवर्स कर रहे तो क्या होगी देखना जैसे आमने बोला एच टू प्लस आई टू गेव्स टू टाइमस और इसका केवन बताओ केट ना हो कि तू कि तू कि तू सवन वन वन क्या अभी कोश्चन ही नहीं दिया है एच आई की पावर टू डिवाइड बाइच टू की पावर वन आई टू की पावर वन प्रों के भाई इसका हमने केवन टू दे दिया कि अच्छा अगर हमने रियक्शन को रिवर्स कर दिया जो रियक्टेंड जो प्रोडेक्ट था वो रियक्टेंड में करवन कर दिया अब इसका क्या होगा हुआ है बोलो बोलो इस reaction को हमने reverse करके यह बनाया है उल्टा हो जाएगा वन बाइटू एकदम सही बोला कैसे बहुत पर भी तो यह लेफ्ट एंड साइड में है न अब अगर इसको रिवर्स कर दिया गया तो यह राइट एंड साइड में आगे की निए तो दिक्तुराइक रिवर्स होगे रिवर्स हो गया तो इनवर्स हो जाता है जैसे अब देखना एक साथ यह सारी प्रॉपर्टीज का एक कोशन देंगे एंड टू प्लाइस थ्री एस्टू गेव्स टू टाइमस ओफ एसा दिया होगा है अब हमने क्या किया इसका एक्किलिवर्यूबर्यूम कॉंस्टिंट्यू है वो के बने अब इसका कितना होगा कि बूलो बूलू क्या हुआ है कि वर्ड़ीवर्स कर दिया गया है तो क्यों थैँ होगा है है ale वन्बाइक वन टिक है अगर ऐसा दिया हुआ है इन टू प्लॉस थ्री घर्वस थ्री थ्रीव्स टू अब इस रियक्शन को हमने क्या किया टू एने स्ट्री सॉरी कि एने स्ट्री गिव्स हाफ एंट्टू एंट्री वाइट्टू है अब यह के टू है वो के टू क्या होगा निकाल के बाइटू कुण टुक टुक कर रहा है वन बाइटू वन बाइटू वन बाइटू वन बाइटू क्या किया गया पहले तो रिवर्स किया गया तो वन बाइटू हो गया और क्या किया गया बताओ रिवर्स कर डिवाइट वन बाइटू से डिवाइट नहीं तू से डिवाइट को अगर तू से डिवाइट को गया तो हम ऐसे लिखेंगे आई केंगे तू से डिवाइट तो टू से डिवाइट है तो ऐसे लींब कि सो रिवर्स कि या गया है तो वन डाइटीं होगया और तू से डिवाइट किया गया तो स्वेर्स तो déjà तो के टू इस एक वर्स टू अंडर वुडॉफ देखू एक बाफ फिर साथ मैंने दे दिया है इस वाले रियक्शन को पहले देखू इस वाले रियक्शन पर ठीक है देख लिया थे अभ इस वाले डीक्शन को देख आज आ यहां पर एंस्ट रीका है एध्य стор संट पनी सटाट आफा यहां पर आश्री और किया गए नुुर्श किया गया रिएक्शन को रिवर्स किया गया गया अब यहां पर तू 2 था यहां सापर तो उनहीं मतलब से डिवाल भी यह हो रिवाइड किया गया है एंडý miya, divided by 2 तो है अब रिवर्ष करते हैं तो क्या हो जाता अपॉन में हो जाता है तो वन बैन कि अब रिवाइड करते हैं तो वशर। नकिन है ऐसक दोनों का एक एक नहीं आएगा कि मतबर एक का अगर रिवर्ट का बोला जाए यह तीनों का आ सकता भी देखना कोश्चन करेंगे कि जैसे हमने बोला कि एच्टू कि आइटू कि गेवस्टू टाइम सब्सक्राइब इसका हमने केवन दे दिया है त्री ठीक है देखना द्यान सी यह गिवेन है फाइन एक लुब्यूब्यूब्यूब्यूम कॉंस्टेंट फॉर एचाई तू आई तू एटू बोलो एचाई थे तू नहीं है याद अथ ना देखो गिवन में क्या है बन बार रूट तू नहीं है यह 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 इसमें को जाए है इस वाली रियक्षिन में है और यहां पर रिवोर्स कर दिया गया है तो वन अपॉन थ्री और टू से डिवाइड कर दिया क्योंकि यहां पर तू था वन वाइट तो इसकी पावर वन वाइट तो अब तो हो जाएगा पहले रिवाइट नहीं था कि हम एडिशन की बात करते हैं कि अगर बिताओंगे वन वाइट रूट थी के साया यह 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 ना लिखो तो यह समझ में आंकि कि सरी तो ठीकल गुट कैंगे होता है रूट थी होता है अंडरोट होता है रहे टू थी पावर वन वाइट तोकी आग सप्वात पना है ना है ओंडुस थीयर ओंगा हो गया हो कर देते हैं जैसे एसे बी जा रहा है वी से जा रहा है इसका एकिलिब्रियम कॉंस्टेंट के वन है के टू है और कि ठीट रहा है थिक है बोला जा रहा है कि एसे डी का निकालो अगर कभी बी लिएक्reasंट होती में और होने की होने से फाइनल रियक्शन बंती है के अगर कभी अधिक्ति पहरší को आइड करने से फाइनल री अच्प्स पंदी तो उसका एकुलिब्रियमट जो हो जाता है इसवाले रीक्शन का वो जितनी बिखिए ऐड करेंगे युद युद एंका मल्ट्रिकिशन होजाएगा। कॉंसेनेशन आफ बी अपॉन कॉंसेंट्रेशन रिषेंद एकटिछ नहोंसे एपॉन कॉंसेंट्रेशेज इसकาร की फॉन कॉंसेंट्रेशन आफ सेट क्या होगी कंश्टरी ayudaude। अब एस्ट डी इन तीनों को एड किया है मतलब इन तीनों को एड करो तो ए प्लस बी प्लस सी ठीक है बी प्लस सी प्लस डी ऐसा है कि इसके लिए हमें निकालना तो इसके लिए अगर के तो क्या होगा सब्सेंटेशन अभी अपन आफ या कांसेंटेशन आफ रोडाक्ट रोडाक्ट वी और रियक्टेंट अफ यह कुछ ना कुछ वालु गिवें नहीं यांप देखो बी अपॉन एक्या है के वन छेडीड क्या है K2D up on C किया है मतलब K1 K2 और पीडि ने मतलब अगर कभी भी reaction को add करते हैं कभी भी अगर नियक्शन नो कंस्टेंट होता है जो एप कॉन्स्टेंट होता है वह मल्लार्टिपकिशन में चला जाता है को तुडिकिश्फिटप्रार स्रेख raises तो किसा आपने इसका प्रोव दिखाया कैसे आया यह प्रूफ दिखाया अगर तुम्हें यह मतब यादी करना है तो याद कर सकते हैं ऐसी में दे हैं तो फाइनल रिएक्शन नहीं दे रखी होगी तो पहले हमें फाइनल रिएक्शन कोश्य हुआ कि अ सब्स्रैक्शन दिए जैसे मालोग इदन हम कि सब्स्ट्राक्शन की बास अगर कभी भी सब्सक्राक्श कर दिया तो क्या होगा जैसे हमने ए से बिदी आ हुआ हैं कि घॉन सी से डी है यह ना A से B दिया हुआ है C से D है है ना और D से One second A से B दिया हुआ है B से C दिया हुआ है C से D से C दिया हुआ है अब reaction मिनानी है A से D इसका equilibrium constant K1 K2 K3 इसका क्या हो जल्दी बताए इन तीनों को multiplication कि इन तीनों को add करेंगे तो यह यारी reaction मनें ही क्या मुझे तो नहीं रखता है के वन इंटू के टू डिवाइड बाई के टी येस बेरी कुट ठीक है इन दोनों को एड किया है इसको माइनस किया मत्ब ऐसे किया है ए प्लस बी माइनस त्टी ठीक है फिर सी माइनस अब देखो यह हाली डीयक्शन यहीं बने की नहीं मैंने सी सी कैंसेल ओगया बीडी कैंसेल हो गया इँ माइनस दी यह डी साइड है अगया तो थे कि मतलब हमने फ़र्स प्लस सेकिंद किया और थर्ड को माइनस किया तो फास्ट प्लस सेकिंद मतलब के वर की सब्सक्राइब अगर जिसका माइनस करती है न वो डिवीजन में आधा रहा है किसी बीजिज़ का अगर कि अगर कोई भी रियक्शन के दिया हुआ है और उन रियक्शन को माइनस कर रहे हैं तो इकलिब्रियूम कॉंस्ट डिवीजन में आगा एक वाफिर से अगर देखो चार चीज़े हैं कि मद्ट्टिप्लिकेशन करना तो पावर में चला जाया और शब्स ट्राक्शन करना है तो डिवीजन कि इतनी बात क्रियर है कि नहीं ठीक है तो बस पानी बानी पीलो तुम लोग नेक्स क्लास सालो होने वाली है और दी को नेगेटिव क्यों लिया इसमें और माइनस सी क्यों लिया यह वाली चीज़े कर देजिए अगर हमने ऐसा लिखता इन तीनों को अगर एड करते हमें दी तो प्रोडेक्ट साइड में चाहिए न यह वाली रियक्शन चाहिए यह सब गिवन है और यह फाइंड करना मैं दो यहां पर D बैक्टिव साइड में और यहां पर फ्रोडेक्ट्क चाहिए मटैयोच करना पड़ेका न हमने तुढ़र अगर इसकiren को मैनिया है तो एसमाली दी माइनुस भी वी ऐसा एंसर मैंदिष हैं उसको सब्क्रेक्शन का और यह सक्ट्रीक्शन का है अगर ये तुम अगर ऐसा A से D निकालना है अब तुम बताओ ये वाली रियक्शन दी गई है इससे कैसे A से D बना सकते वो तो तुम्हें तुम्हें दिबांक लगाना पड़ेगा बताओ कैसे बनेगा कैसे बनेगा कुछ पॉसिबिल्टी तो बताओ ना अपने आप समझ में आज जाएगा इन टीनो रियक्शन की हेल्प से हमें एसर डी बनाना बस बोलो माकी सब कैंसिल आउट होनी चाहिए ये तो कैंसिल हो गिया ना सब्सक्राइब ये कैंसिल हो गया हमने जो बनाया था ए माइनस डी इस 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 बनेगा यही तरीका है और और ज्यादा तरीका कुछ नहीं ठीक है तो इसके पी वाई क्यूक के साथ हम लोग में लेक्ट्रों मिलते हैं ठीक है थोड़ा सा चेप्टर ली चैर्टे पर लोग आगे पढ़ने माने चल्ड ओके ठीक है डैंके ठीक है थेंके से यह ज़िस था कुछ अ आ